गुड मॉर्निंग फार्मर्स। तो ये सेंटर लीडर का पौधा आप देख सकते हैं।
आप इसमें देख सकते हैं इसका फ्रूटिंग एरिया और इसमें फ्रूट्स इस बार सैंपल पे आया है और अच्छे खासा सैंपल लगा है इसमें। बहुत अच्छा कहूँगा मैं यहाँ पे। तो लगभग ये सात छः सात साल का पौधा इसमें ठीक फ्रूटिंग हो रखी है और अभी भी हम इसमें फ्रूटिंग एरिया फिर से तैयार कर रहे हैं और ये बीच में आपको टूथ पिकिंग दिख रही होगी। जी हाँ, इसमें अभी भी सेंटर लीडर से मैंने पौधे ब्रांचेस निकालने की कोशिश की है। तो जितना ज़्यादा हमारे पास ब्रांचेज होगी उतने ज़्यादा हम फ्रूट ले सकते हैं। और इस पौधे में देखिए यहाँ पे मैं अभी भी टूथ पिक बाइंडिंग कर रहा हूँ, मतलब टूथ पिक अभी भी लगा रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं मैं टूथपिक लेकर आया हूँ और यहाँ पे भी अभी टूथपिक लगानी होगी क्योंकि इसमें तीन की चार ब्रांचेज जो है वो नई अभी ब्रांचेज निकली है। तो इन ब्रांचेज में जब मैं टूथपिक लगाऊँगा तो उसके बाद ये थोड़ा सा लीडर से लीडर से हट के थोड़ा आ, लीडर से हट के थोड़ा ये होगा, काम करेगी ताकि ये सीधा डेवलप हो सके और लीडर को फिर से एक तरह से पावर मिल सके ग्रो करने ग्रो करने के लिए। तो बाकी जो एक्स्ट्रा शूट है वो मैं अभी आपके सामने थोड़े बहुत निकाल देता हूँ। ऑलमोस्ट सारे मैंने यहाँ पे निकाल दिए, अब जो थोड़े बहुत रहे हैं ये मैं निकाल देता हूँ यहाँ पे। तो बेनिफिट्स इसका यही है कि अगर हम अभी अभी प्रूनिंग कर, करते Samar Purning तो हमें आगे फिर ज़्यादा प्रूनिंग नहीं करनी होगी और एक तरह से हमें फ्रूटिंग, एक तरह से हम इस बार ही फ्रूट फ्रूटिंग एरिया तैयार कर लेते हैं, फ्रूट्स जो होते हैं वो तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे मैं कुछ आपको दिखाने जा रहा हूँ। यहाँ पे एक ये साइड वाली ब्रांच जो है ये रेड लव गाला की आ, रेड लव की कर रखी है मैंने। और ये देखिए आप, ये यहाँ पे टूथपिक और यहाँ पे मैं थोड़ी सी यहाँ पे ये सीधा जा रहा था, इसको मैं काट के यहाँ पे टूथपिक लगाऊंगा। करनी ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है बागवान भाई, आप लोग ज़रूर करें। यहाँ पे बिल्कुल थोड़ा सा स्पेस है तो मैं इसे काट के लगाता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ, ताकि ये देखिए ये लंबी है टूथ टूथपिक पर यहाँ से पीछे से नहीं लग रही, ये पूरी मेन ब्रांच से नहीं लग रही, तो मुझे यहाँ पे छोटी सी लगानी होगी। ये देखिए इस तरह से। अब इसका जो डाया है वो बाहर की तरफ हो गया है, तो अब ये लीडर के साथ कंपटीशन में नहीं ग्रो करेगी। ये आप देख सकते हैं मैंने दूसरी तरफ भी डंडा लगा रखा है ताकि जो उसके साथ में ग्राफ्ट कर रखा था उसे मैंने बाहर की तरफ कर दिया। और यहाँ पे ये वाला जो है ये आप देख सकते हैं, और यहाँ पे ये जो है ये रेड लव का है और इसे मैंने थोड़ा बाहर की तरफ़ कर दिया। एक्चुअली मैंने ये यहाँ पे आ, बाद में ग्राफ्ट किया था तो ये अच्छी खासी ग्रोथ ले चुका है, अब मुझे इसे रखना ही होगा। तो बने रहे इस यूट्यूब चैनल के साथ। और यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे डंडा यूज़ किया है, तो स्किन में गाड़ दे अगर आप डंडे यूज़ कर रहे हैं ताकि स्किन से छूटे ना। तो बागवान भाई जन बने रहे इस यूट्यूब चैनल के साथ। Thank you till watching, stay tuned.